हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में एनालाइज करेंगे कि कल एक्सपायरी के दिन Nifty 50 और Bank Nifty किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। आज की परफॉर्मेंस को देखेंगे आज की परफॉर्मेंस के बाद क्या प्राइस एक्शन बना हुआ है, मार्केट किस तरफ का मूवमेंट दिखा सकता है और कौन से लेवल हमारे लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, कौन से लेवल हमारे लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, सारी चीजें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पसंद है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जो मेरा टेलीग्राम चैनल है, अगर आप learning पर्पज से ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज का अपना एनालिसिस। और सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे Bank Nifty की। और Bank Nifty को यहाँ पर हम देखेंगे फिफ्टी मिनट के टाइम फ्रेम पर। अगर आज के परफॉर्मेंस की बात करें तो मार्केट यहाँ गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद देखिए हाई लगाया, लेकिन फिफ्टी ईएमए के ऊपर क्लोजिंग नहीं मिल पाई और देखिए रिजेक्शन फेस किया। रिजेक्शन फेस करने के बाद डाउन साइड हमारे पास ये हर्डल था और कल भी मैंने आपको बताया था कि अगर इसके नीचे निकलता है, क्लोजिंग मिल जाती है तो एक बड़ा मूवमेंट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है। और देखिए यहाँ पर इस लेवल के आसपास का हमारा टारगेट था और मार्केट ने लगभग इसी के आसपास क्या बनाया, लो बनाया। लो बनाने के बाद देखिए पंद्रह मिनट की कैंडल यहाँ पर डोजी बनी और लॉन्ग लेग डोजी और इसके ऊपर जो है काफी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला अप साइड के लिए। तो अप साइड यहाँ पर यानी कि मॉर्निंग में जितना बड़ा हमें फॉल देखने को मिला उतना ही बड़ा मूवमेंट हमें यहाँ पर अप साइड भी देखने को मिला, यानी कि सेलर्स और बायर्स दोनों ही स्ट्रांग है इस एरिया में। तो कल यहाँ पर किस तरह से ट्रेड को प्लान करना है, कौन से लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, चलिए यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है इसको मैं मार्क करती हूँ। यहाँ पर हमारे लिए ये हर्डल होगा 43,378 का लेवल। अब यहाँ पर देखिए ये जो कैंडल हमें मिली है ये मिली हमें डोजी कैंडल। अगर कल मार्केट यहाँ पर ओपन हो जाता है और इस ये जो डोजी बनी इसका लो ब्रेक नहीं करता है और मार्केट इसके ऊपर निकलना स्टार्ट कर देता है, 43,378 के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है, तो आप यहाँ पर इस डोजी के नीचे का स्टॉप लॉस लगाकर अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। और जो टारगेट हमें देखने को मिलेंगे, फर्स्ट टारगेट होगा हमारे यहाँ पर 43,400, एक सेकंड, 43,400 यहाँ पर 63 के आसपास का लेवल होगा। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा अप साइड के लिए। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर ये जो हाई बना हुआ है 43,532 का लेवल, ये दो टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। अगर इसको भी ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास ये टारगेट होगा 43,600, एक सेकंड, 43,600 के आसपास का लेवल होगा, इसको मार्क कर देती हूँ। तो ये टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। अगर इसको भी ब्रेक कर दिया तो यहाँ पर फिर ये लेवल भी दिखा सकता है 43,720 का लेवल। इसको मैं मार्क कर देती हूँ, प्राइस लेवल लगा देती हूँ, एक सेकंड, तो आपको यहाँ पर लेवल्स नजर आ जाएंगे। तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा 43,463। नेक्स्ट यहाँ पर जो हमारे पास टारगेट होगा वो होगा 43,534 के आसपास का लेवल। नेक्स्ट यहाँ पर 43,600 के आसपास और नेक्स्ट यहाँ पर 43,720 के आसपास के लेवल्स। तो ये हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं।
ये टारगेट। अब यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करूँ तो देखिए ये हमारे लिए सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है, इसको मैं मार्क कर देती हूँ। यहाँ पर ये ये हमारी सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है। और प्राइजेशन क्या बना हुआ है यहाँ पर फ्रेंड, देखिए यहाँ पर अभी क्या था, मार्केट यहाँ पर डाउन आ रहा था, डाउन आने के बाद ये लो बनाया है यानी सपोर्ट लिया है मार्केट ने। अब यहाँ पर अब गया फिर से डाउन आया, ये सपोर्ट बना, फिर से यहाँ पर अब गया फिर से डाउन आया, ये सपोर्ट बना, मार्केट यहाँ फिर से अब गया फिर से डाउन आया, ये सपोर्ट बना और यहाँ से फिर से अप। तो अभी यहाँ पर अगर प्राइजेशन देखिए, प्राइजेशन क्या बन रहा है यहाँ पर अप साइड का प्राइजेशन बनाते हुए ये मूव कर रहा है अप साइड के लिए, तो यानी कि पिछले ये लो को ब्रेक नहीं कर रहा है। तो जब यहाँ पर ये प्राइजेशन अगर चेंज होगा इस तरह से, तभी हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। फिलहाल अगर यहाँ पर ये प्राइजेशन बनाते हुए मूव करता है अप साइड के लिए तो आपको ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अब हम बात करें यहाँ पर डाउन साइड के लिए, तो चलिए यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। तो डाउन साइड यहाँ पर इस लेवल के नीचे यहाँ पर ये ये जो लास्ट यहाँ पर जो कैंडल बनी हुई है इसके ऊपर निकलता है तभी हम यहाँ पर ट्रेड को प्लान करेंगे। सॉरी डाउन साइड के लिए अगर इस लेवल को ब्रेक करता है और यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है, अगर यहाँ से ये ब्रेक करना स्टार्ट कर देता है कुछ इस तरह से प्राइजेशन बनेगा, तब तभी हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। और स्ट्रॉन्ग लेवल होगा यहाँ पर 43,175 का लेवल, इसको ब्रेक करेगा तो जो हमें टारगेट देखने को मिलेंगे, चलिए यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं डाउन साइड के लिए। तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है वो होगा 43,100 का लेवल। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर 43,000 का लेवल, ये हमारा यहाँ पर नेक्स्ट सपोर्ट होगा। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर 42,900 के आसपास का भी लेवल दिखा सकता है डाउन साइड में। तो फिलहाल यहाँ पर अभी क्या प्राइस बना हुआ है अप साइड के लिए, और मार्केट का जो ट्रेंड है वो क्या है, अप है। चलिए यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ। तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट हो गया। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास ये लेवल, और इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट ये। तो ये तीन टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं और ये टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। अब देखना ये है कि मार्केट यहाँ पर ओपन कहाँ पर होता है। अगर इस रेंज के अंदर ओपन होता है फ्रेंड, देखिए अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद अगर ये मूव करता है अप साइड के लिए तो फिर काफी अच्छे टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं अप साइड के लिए। अगर ये ब्रेक करेगा डाउन साइड के लिए तो डाउन साइड यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि कल एक्सपायरी है। अगर फर्स्ट हाफ मार्केट इसी रेंज के अंदर मूव करता है, जिस तरफ को ब्रेक करेगा एक अच्छा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाए फ्रेंड, देखिए यहाँ पर ये हर्डल्स है 43,534 का लेवल। अगर यहाँ पर प्राइजेशन बनाते हुए ये मूव करता है और मार्केट यहाँ पर फर्स्ट हाफ रुक जाता है, रुकने के बाद अगर अपसाइड ब्रेक करेगा तो एक बड़ा मूवमेंट हमें अपसाइड देखने को मिल सकता है। तो इस, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा क्योंकि शॉर्ट कवरिंग आ सकती है, क्योंकि जो कॉल सेलर होंगे वो क्या करेंगे, अपनी पोजीशन को एग्जिट करेंगे, तो इस वजह से एक बड़ा मूवमेंट हमें जो है देखने को मिल सकता है। एक सेकंड इसको मैं रिमूव कर देती हूँ। अब चलिए यहाँ पर हम जो है फिब रिट्रेसमेंट टूल को ले लेते हैं और यहाँ पर आज का हाई, ये नहीं ये कल का हाई है, तो पहले इसको मार्क कर लेते हैं और आज का लो मार्क कर, मार्क कर लेते हैं। तो देखिए 0.5 का लेवल कहाँ पर है, अभी हमने जो यहाँ पर लेवल निकाला है प्राइजेशन के अकॉर्डिंग तो 43,179 का लेवल है और हमारा जो लेवल है वो है 79, 75 का लेवल। तो अगर मार्केट यहाँ पर डाउन आता है तो फिर से सपोर्ट ले सकता है इस लेवल से और मूवमेंट दिखा सकता है, तो इसका ध्यान रखिएगा। फिब रिट्रेसमेंट टूल के अकॉर्डिंग भी 0.5 का लेवल है। अब हम यहाँ पर फिब रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर आज का लो आज का लो और हाई मार्क करें यहाँ पर ये, तो 0.5 का लेवल कहाँ पर है, 43,100 के 102 का लेवल। तो देखिए 0.5 का लेवल अभी हमने जो प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग जो लेवल्स निकाले हैं उसी के आसपास है, तो ध्यान रखिएगा डाउन आता है तो ये सारे के सारे सपोर्ट के लेवल्स हैं। जब इनको ब्रेक करेगा और प्राइस एक्शन दिखाई देगा तभी हमें ट्रेड को प्लान करना है। और जैसे मैं आपको डेली कहती हूँ कि आपको लेवल टू लेवल वर्क करना है। तो देखते हैं कल कहाँ पर मार्केट ओपन होता है। जिस तरह से भी ओपन हो, फर्स्ट कैंडल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट कैंडल को देखिए वो किस तरह की बन रही है, उसके अकॉर्डिंग ट्रेड को प्लान करना है। जो भी नए लेवल्स निकल कर आएंगे bank nifty के, वो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगी। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस nifty बैंक के लिए। चलिए अब हम देख लेते हैं nifty 50 को। तो फ्रेंड अब हम यहाँ पर बात करें nifty 50 की, तो देखिए nifty 50 भी गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद डाउन आया, गैप फिल किया और देखिए यहाँ पर उसने लो लगाया इस लेवल पर। ये हमारे लिए सपोर्ट के लेवल से, सपोर्ट के लेवल्स थे। कल भी मैंने आपको बताया था कि ये क्या है, पूरा का पूरा एरिया सपोर्ट का है। चलिए यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ एक बार फिर से। यहाँ पर ये पूरा का पूरा एरिया हमारे लिए क्या होगा, सपोर्ट का एरिया होगा। मार्केट यहाँ पर डाउन आया, सपोर्ट लिया, देखिए कैंडल किस तरह की बनी और उसके बाद यहाँ पर इसने प्राइस बनाते हुए मूवमेंट दिखाया अपसाइड के लिए। जहां पर मार्केट ने हाई लगाया था, मार्केट उसी के आसपास यहाँ पर क्लोजिंग किया हुआ है। तो कल हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो हर्डल बनेगा वो हमारे पास यहाँ पर ये है 18,343 के आसपास का लेवल होगा। और यहाँ पर एक हमारे पास ये भी मैं मार्क कर देती हूँ, ये तो ये हमारे लिए अपसाइड से रेजिस्टेंस हो गया, इसको मैं मार्क करती हूँ तो आपको इजिली समझ में आ जाएगा। देखिए ये हमारे लिए क्या होगा, रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंस जोन, डाउन साइड से ये सपोर्ट जोन। तो ये एरिया जो हो गया वो हमारे लिए डिमांड एरिया हो गया और ये हमारे लिए सप्लाई एरिया है। तो अभी क्या है, यहाँ पर अगर मार्केट कल ये मूवमेंट दिखाता है अप साइड के लिए, तो क्योंकि देखिए अभी क्या है प्राइस एक्शन, जिस तरह से अभी मैंने आपको बताया bank nifty में, उसी तरह से यहाँ पर भी प्राइस एक्शन ये बन रहा है। तो इस तरह से अगर ब्रेकआउट करेगा तो एक अच्छा टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकता है, तो ध्यान रखिएगा। अप साइड के लिए 18,343 का लेवल ब्रेक कर देता है, उसके ऊपर सपोर्ट बनता है, तो जो टारगेट हमें देखने को मिलेंगे वो हम लेकर चलेंगे यहाँ पर 18,380 का लेवल, ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास 18,400 का लेवल होगा। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर 18,435 का लेवल, इसके आसपास के टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं nifty 50 में। चलिए यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर ये लेवल होगा और उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास ये लेवल। ये तीन टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। आपको क्या करना है, प्राइस एक्शन देखते हुए जाना है। अगर ये डाउन आता है तो डाउन साइड देखिए यहाँ पर जो बीच में हमारे पास हर्डल्स हैं, मार्क कर देती हूँ। तो डाउन साइड के लिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि यहाँ पर देखिए 50 ए में है और मार्केट ने डाउन आने के बाद इसी लेवल से सपोर्ट दिखाया है और मूव किया अपसाइड के लिए। तो डाउन आता है तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा अगर डाउन आता है। फिलहाल तो यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क ही रहेगा, लेकिन फिर भी अगर आप ट्रेड को प्लान करते हैं तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 18,268 का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर मार्क कर देती हूँ, तो फिर इसके आसपास का टारगेट दिखा सकता है, लेवल होगा 18,243 का लेवल। ये दो टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर ये लेवल, और अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर फिर ये पूरा का पूरा एरिया जो है जोन एरिया सपोर्ट का इस लेवल के आसपास का टारगेट दिखा सकता है nifty 50। तो चलिए अब हम यहाँ पर फिब रिट्रेसमेंट टूल को एक बार यूज कर लेते हैं और आज का लो और हाई मार्क करेंगे। तो यहाँ पर ये आज का लो हो गया और यहाँ पर ये आज का हाई हो गया है, इसको मार्क कर लेते हैं। तो देखिए 0.5 का लेवल अभी हमने जो लेवल निकाला है फ्रेंड उसी के आसपास है 0.5 का लेवल। अगर इसके नीचे निकलता है तभी आप यहाँ पर जो एक सेफ एंट्री प्लान कर सकते हैं डाउन साइड के लिए। अगर डाउन आता है, क्योंकि फिर से सपोर्ट ले सकता है, 50 EMA भी है तो डाउन आता है तो 50 EMA से भी सपोर्ट ले सकता है, 50 EMA से सपोर्ट लेके फिर से ये मूवमेंट दिखा सकता है अप साइड के लिए। अब यहाँ पर कल क्या है एक्सपायरी, तो देखते हैं कल यहाँ पर किस तरह से ये परफॉर्म करता है। अगर मार्केट इस रेंज के अंदर फ्रेंड ओपन हो जाए और इसी के अंदर यहाँ पर ये मूव करता रहे, मूव करने के बाद अगर अपसाइड ब्रेक करेगा तो एक अच्छे मूवमेंट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस nifty 50 के लिए। चलिए हम देख लेते हैं स्टॉक्स। सो फ्रेंड सबसे पहला जो हमारा स्टॉक है वो है HDFC bank. अगर आप bank Nifty में ट्रेड करते हैं तो bank Nifty के जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं उनको देखना हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि वो किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। तो देखिए HDFC bank क्या है कि रेंज के अंदर मूव कर रहा है। आज इसने क्या किया है, यहाँ पर डाउन आने के बाद प्राइस एक्शन बनाते हुए मूवमेंट दिखा रहा है अपसाइड के लिए। देखिए ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है जिस पर ये बार बार सपोर्ट ले रहा है। फिलहाल यहाँ पर हमारे पास जो इंपॉर्टेंट हर्डल है वो है 1660 का लेवल, क्योंकि ये देखिए ये जो कैंडल बनी हुई है मार्केट इसी के अंदर काफी दिनों से मूव कर रहा है HDFC bank. अगर कल इसको ब्रेक कर देता है 1660 का लेवल इसको ब्रेक कर देता है तो आप यहाँ पर ट्रेड को प्लान कर सकते हैं अपसाइड के लिए। जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा 1671 का लेवल और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 1680 का लेवल भी दिखा सकता है HDFC। अगर यहाँ पर ये डाउन आता है तो देखिए 50 EMA भी और प्लस यहाँ पर ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन भी अगर इसको ब्रेक कर देता है और प्राइस बनाते हुए मूव करता है डाउन साइड के लिए तो इस लेवल के आसपास का फिर से टारगेट दिखा सकता है 1634 का लेवल। तो ये टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं HDFC bank में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक। नेक्स्ट हमारे पास एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक की बात करें तो देखिए एक्सिस बैंक में क्या है, ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है जहां पर ये बार बार सपोर्ट ले रहा है और काफी अच्छा मूवमेंट दिखाता है अपसाइड के लिए। अभी क्या है यहाँ पर देखिए कंसोलिडेशन कर रहा है, यानी कि एक रेंज के अंदर मूव कर रहा है। ये सपोर्ट का एरिया है जहां से बार बार सपोर्ट ले रहा है। आज मार्केट ने क्या किया, रिजेक्शन फेस किया, डाउन आया और यहाँ पर ये रुक गया है। अब कल यहाँ पर ये हमारे पास इंपॉर्टेंट हर्डल है 892 का लेवल, अगर इसको ब्रेक कर देता है तो जो टारगेट हमें देखने को मिलेगा वो मिलेगा 896 का लेवल और उसका 899 का लेवल भी दिखा सकता है अपसाइड के लिए। अगर ये डाउन आता है तो ये सपोर्ट है, इसको, अगर इसको ब्रेक कर देता है और ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है, अगर इस तरह से इसको ब्रेक कर देता है तो यहाँ पर आप डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं। फिर हम लेकर चलेंगे 880 के आसपास का टारगेट डाउन साइड में। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक। नेक्स्ट हमारे पास ICICI bank. ICICI bank की बात करें तो देखिए ICICI bank ने क्या किया यहाँ पर, यहाँ से मूवमेंट दिखाने के बाद डाउन साइड आने के बाद एक चैनल बनाया हुआ है जिसके अंदर ये मूव कर रहा है। अगर कल यहाँ पर इसको ब्रेक कर देता है और प्राइस बनाते हुए मूव करता है तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है 944 का लेवल। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर 950 का लेवल और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 956 का लेवल भी दिखा सकता है अप साइड में। अगर ये डाउन आता है प्राइस बनाते हुए तो फिर से ये टारगेट हमें देखने को मिल सकता है डाउन साइड में 927 का लेवल। ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन, इसको ध्यान रखिएगा। अगर इसको ब्रेक कर देता है तो तभी हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। बीच में एक हडल अगर हमारे लिए बन सकता है वो बनेगा 930 के आसपास का, ये, ये हडल बन सकता है 930 का और उसका 927 अगर इसको ब्रेक करेगा तो 920 के आसपास का भी लेवल दिखा सकता है आईसीआई बैंक। तो फ्रेंड ये थे स्टॉक्स। अगर आप स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हो तो कल आप इन स्टॉक्स को देख सकते हो। देखिए bank Nifty के कंपोनेंट्स हैं, तो कंपोनेंट्स के मूवमेंट को भी देखना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चार मेरे पास स्टॉक है, Bajaj Finserv, Deepak nitrate, Angel One और टाटा स्टील। ये चार स्टॉक है, तो ये आप लोगों ने ही पूछा हुआ है लॉन्ग टर्म के लिए, तो यहाँ पर मैं जो है एनालिसिस करने वाली हूँ लॉन्ग टर्म पर्पज से। तो चलिए यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पर ले लेते हैं लॉन्ग टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के पर्पज से। तो चलिए इसको मैं लगाती हूँ वीकली टाइम फ्रेम पर। एक सेकेंड, वीकली टाइम फ्रेम पर हम देखते हैं कि ये किस तरह से परफॉर्म कर सकता है। तो फ्रेंड वीकली टाइम फ्रेम पर देखिए बजाज फिनसर्व को, तो ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है जहाँ पर ये बार बार सपोर्ट ले रहा है और काफी अच्छा यहाँ पर देखिए मूवमेंट आया था। अब डाउन आने के बाद फिर से ये सपोर्ट ले रहा है। अभी क्या है, यहाँ पर सपोर्ट लेने के बाद फिफ्टी ए में, फिफ्टी ए में के पास में ही क्लोजिंग करी है। अगर कल यहाँ पर यानी कि नेक्स्ट वीक अगर इसके ऊपर ब्रेक कर देता है और इस तरह से अगर प्राइस बनाते हुए मूव करेगा तो ये टारगेट हमें जो है आने वाले दिनों में मिल सकते हैं। तो काफी अच्छा यहाँ पर ये मूव कर रहा है और देखिए सपोर्ट बनाया हुआ है। अगर ये डाउन आता है तो देखिए ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है, फिर से ये सपोर्ट लेके फिर से मूवमेंट दिखा सकता है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक हुआ यानी कि सपोर्ट की ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई और प्लस यहाँ पर 1213 के आसपास का लेवल ब्रेक हुआ तो एक फिर से हमें इसमें फॉल देखने को मिल सकता है जो लेकर जाएगा 1065 के आसपास। तो इसका ध्यान रखिएगा। अभी फिलहाल यहाँ पर ये बुलिश नजर आ रहा है और यहाँ पर ये अपसाइड के जो लेवल्स हैं इनको अचीव कर सकता है। अगर इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट यहाँ पर ये जो हाई बनाया हुआ है ये लास्ट यहाँ से फॉल मिला है तो इसके आसपास का टारगेट दिखा सकता है, यानी 1813 का लेवल भी दिखाई दे सकता है बजाज फिनसर्व में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट यहाँ पर है दीपक नाइट्रेट। तो यहाँ पर देखिए दीपक नाइट्रेट में क्या है कि ये रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन है जहाँ से बार बार रिजेक्शन को फेस कर रहा था। देखिए यहाँ पर first time, second time, third time. अब यहाँ पर डाउन आने के बाद देखिए कि ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है, सपोर्ट लिया था यहाँ पर और देखिए काफी अच्छा मूवमेंट दिखाया था और इसी ट्रेंड लाइन से फिर से रिजेक्शन ले लिया था। अभी क्या है, क्या है यहाँ पर फिर से सपोर्ट लिया हुआ है और धीरे धीरे मूव कर रहा है अपसाइड के लिए। ये रेजिस्टेंस इसको ध्यान रखेगा। अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है, इसके ऊपर सपोर्ट बनाना स्टार्ट कर देता है तो ये हमें टारगेट देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। अगर यहाँ से फिर से रिजेक्शन फेस करता है तो फिर से ये सपोर्ट हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर ये सपोर्ट ब्रेक हुआ तो एक फिर से हमें फॉल देखने को मिल सकता है दीपक नाइट्रेट में। तो फिर जो फॉल होगा फिर हम यहाँ पर लेकर चलेंगे फोर्टी, फोर्टीन हंड्रेड थर्टी वन के आसपास, यानी कि अगर डाउन आता है तो इस लेवल के आसपास आकर फिर से सपोर्ट ले सकता है। तो फिलहाल इस ट्रेंड लाइन को ध्यान रखेगा, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, सपोर्ट बना देता है तो एक अच्छे मूवमेंट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक। नेक्स्ट है यहाँ पर एंजल वन। तो एंजल वन में देखिए फ्रेंड ये रेजिस्टेंस है जहाँ से बार बार जो है रिजेक्शन फेस करता है। अभी क्या है, डाउन आने के बाद सपोर्ट लिया हुआ है, सपोर्ट लेने के बाद देखिए यहाँ पर डाउन आया, अप गया, फिर से डाउन आया है, यहाँ से फिर से अप गया है, ठीक है, फिर से डाउन आ गया, फिर से अप। तो यहाँ पर एक छोटा सा देखिए तो head and shoulder pattern create कर रहा है और ये रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन है। अगर इसको ब्रेक कर देता है इस तरह से तो एक अच्छे मूवमेंट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं एंजल वन में। अगर ये डाउन आता है तो डाउन साइड फिर से ये सपोर्ट ले सकता है, इस लेवल को ध्यान रखिएगा नाइन हंड्रेड 90 के आसपास का लेवल, तो फिर से सपोर्ट ले सकता है यहाँ पर, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होगा। अगर इसको ब्रेक करेगा तो फिर हमें यहाँ पर फॉल देखने को मिल सकता है, लेकिन फिलहाल ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है क्योंकि बार बार यहाँ पर सपोर्ट लिया और मूवमेंट दिखाया है अपसाइड के लिए, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है हमारे पास टाटा स्टील। टाटा स्टील की बात करें तो देखिए टाटा स्टील क्या है, अभी यहाँ पर साइडवेज है क्योंकि अप साइड से ये, ये रेजिस्टेंस है, देखिए ये रेजिस्टेंस है जहाँ से बार बार रिजेक्शन फेस कर रहे हैं, रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन है, ये सपोर्ट है, तो अप साइड से ये रेजिस्टेंस ये सपोर्ट हो गया, मार्केट इसी के अंदर मूव कर रहा है, तो इसको ब्रेक होने दीजिए। अगर ये ब्रेकआउट कर देता है अप साइड के लिए तो काफी अच्छे टारगेट हमें अप साइड देखने को मिल सकते हैं। तो जो फर्स्ट टारगेट होगा वो लेकर चलेंगे 124 का लेवल और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 140 के आसपास का लेवल भी दिखा सकता है टाटा स्टील। लेकिन अगर ये डाउन आया, डाउन आने के बाद देखिए ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है, अगर इसको ब्रेक कर देता है और यहाँ पर जो हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल है वो है 100 का, वन हंड्रेड, वन हंड्रेड के आसपास के लेवल से, अगर इसको ब्रेक कर देता है तो फिर यहाँ पर हमें फिर से फॉल देखने को मिल सकता है और जो टारगेट होंगे फिर यानी कि डाउन साइड के लिए वो फिर 84 का लेवल इसके आसपास का फिर से जो है मूवमेंट देखने को मिल सकता है टाटा स्टील में। तो फ्रेंड ये थे स्टॉक्स लॉन्ग टर्म पर्पज से, और अगर आपके पास भी कोई स्टॉक है लॉन्ग टर्म पर्पज से जिसका आप व्यू चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और कल की वीडियो में मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर फ्रेंड एंड करेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend good bye and thanks for watching.